हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो हमेशा की तरह आज मैं फिर से आप लोग के लिए बहुत ही न्यू और यूनिक सा टिप्स एंड ट्रिक लेकर आई हूँ। तो चलिए आज की वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं।
जब भी हम कोई सामान इस तरीके के डब्बे वगैरह में लेकर आते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं ये डेट्स का डब्बा है, तो इसमें से डेट्स ख़त्म हो गया था, तो मेरा ज़रा सा भी मन नहीं हो रहा था इस डब्बे को फेंकने का, क्योंकि दिखने में काफ़ी सुंदर था। तो मैंने सोचा इसका कुछ अच्छा सा इस्तेमाल करते हैं। तो आप यहाँ देख रहे हैं मैंने यहाँ चूड़ियों को लिया है। तो जब भी हम अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग चूड़ियों को चेंज करते हैं तो खोल के इधर उधर छोड़ देते हैं, जिससे कि हमारी चूड़ियाँ ख़राब हो जाती है। उसमें से जो नग स्टोन्स वगैरह हैं वो निकलने लगते हैं, इसकी लाइट्स भी ख़राब होती है। तो आप चूड़ियों को इधर उधर फेंकने से अच्छा है कि ये जो डब्बा हमारा है इसमें हम इस तरीके से इसे भर के रख सकते हैं। और आप चाहे तो इसे बंद करके रखें या फिर इसे खुला भी इस तरीके से छोड़ दे, छोड़ सकते हैं। आपको जहाँ रखना आप इसे रख सकती हैं, अलमीरा में, कबर्ड में, कहीं भी इसे रख सकते हैं। ये दिखने में भी सुंदर लगेगी और इसमें इसका जो स्टोन्स लाइट वगैरह है वो बिल्कुल जैसा वैसा रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आप अपनी चूड़ियों को इस तरीके से स्टोर करके अच्छे से डब्बे में रख सकती हैं। ये आपका बिल्कुल फ्री का एक चूड़ी बॉक्स बन करके रेडी हो जाएगा। तो आप डब्बे को कभी मत फेंकिए।
अब हम दूसरे टिप्स की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कपड़ा लिया और एक सेफ्टी पिन लिया है। और आप देखेंगे कि जब भी आप सेफ्टी पिन को साड़ी में, कपड़ों में या कहीं लहंगे वगैरह में लगाती हैं तो ये इस तरीके से सेफ्टी पिन में फंस जाता है कपड़ा और ये हमारा जो कपड़ा है ये फट जाता है, इसमें होल हो जाता है इस तरीके से। तो हमारा जो साड़ी या कपड़ा जो भी फटता है वो बिल्कुल बर्बाद हो जाता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ हमने माला लिया है। ये जो माला होता है ना, जो हम अपने घर में पूजा पाठ करते हैं, हम भगवान जी पे चढ़ाते हैं और फिर जब हम नई माला चढ़ाते हैं तो हमारे जो पुराने माला होते हैं वो निकलते हैं, घर में वो बचे हुए रहते हैं। तो आपको वही माला ले लेना है। तो इस तरीके से हम माला को ले लेंगे और फिर इसको आप काट लीजिए पहले। ये आपका बहुत ही काम आने वाला है, तो इसको हम काट लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने माला को काट लिया है और काटने के बाद जो इसमें मोती है ना, वो मोती को हम निकाल के ले लेंगे। देख सकते हैं हमने हम मोती को निकाल के ले लिया है। तो आपको जिस भी मोती की ज़रूरत है, बड़ी या छोटी, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए। हमने यहाँ छोटी वाली मोती को लिया और फिर हम इसको इस तरीके से सेफ्टी पिन में लगा लेंगे और लगाने के बाद हम इसको अब कपड़ों पे लगाएंगे। तो जब भी आप इस तरीके से कपड़ों पे सेफ्टी पिन लगाएंगे ना, तो आप देखेंगे ये जो मोती है ना, आपके कपड़ों को अंदर आने से, सेफ्टी पिन में फंसने से इसको रोकेगी और ये अटक जाएगा यहीं पे मोती में ही, क्योंकि हमारा मोती बड़ा है तो कपड़ों को अंदर तक आने ही नहीं देगा। इससे ना आपका कपड़ा फटेगा नहीं। तो आप इस तरीके से सेफ्टी पिन को अपने कपड़े में लगा सकती हैं।
तो ये देख सकते हैं, दिखने में भी ये ख़राब नहीं लगता है। और ये जो आपका माला था ये भी वेस्ट नहीं जाएगा, इसका भी अच्छा सा इस्तेमाल हो जाएगा। और इसमें जो कलरफुल मोती है तो आपको अपनी कलर, साड़ी की कलर का मोती चाहिए तो आप वो कलरफुल वाली मोती ले लीजिए, नहीं तो आप कोई सा भी मोती ले सकते हैं। तो चलिए अब हम अगले टिप्स में चलते हैं। तो अगले टिप्स के लिए हमने यहाँ इस सेफ्टी पिन का गुच्छा लिया है। तो ये सेफ्टी पिन हम हमेशा बाज़ार से गुच्छों में लेकर आते हैं और उसको ऐसे ही रख देते हैं और फिर उसमें रखे रखे जंग पकड़ लेता है, फिर वो हमारा बेकार हो जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से जंग पकड़ लेता है। और फिर जब हम इसे कपड़ों पे लगाएंगे तो कपड़ा भी हमारा ख़राब हो जाएगा, तो हम इसे यूज भी नहीं कर पाते हैं और फिर फेंक देते हैं, फिर नहीं लाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही अच्छा सा एक टिप्स, एक ट्रिक शेयर करूँगी। तो आपको क्या करना है, कोई सा भी पाउडर ले लेना है जो आपके घर में अवेलेबल हो, बच्चों का या बड़ों का, कोई सा भी एक पाउडर ले लीजिए। और इस तरीके से हम सेफ्टी पिन पे आपको छिड़क लेना है। सेफ्टी पिन को पहले एक छोटा सा डब्बा में रख लीजिए और उस पर हम पाउडर को छिड़क लेंगे। और इस तरीके से आप इसे बंद करके जब रखेंगी ना तो आप देखेंगी आपका जो सेफ्टी पिन है वो बिल्कुल लॉन्ग टाइम तक, सालों साल चलेगा, इसमें बिल्कुल कभी भी जंग नहीं पकड़ेगा। तो इस तरीके से आप अपनी सेफ्टी पिन को घर में रख सकती हैं। तो चलिए अब हम अगले अगले टिप्स की तरफ चलते हैं। लेकिन आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ हमने चूड़ियों को लिया है और हमारे घर में जो मतलब हम सभी के घर में कुछ छोटी चूड़ियाँ होती है जिसको हम पहन नहीं पाते हैं, क्योंकि उसको पहनने में हाथों में बहुत दर्द होती है, इसकी वजह से हम उसको पहन नहीं पाते हैं। तो या तो हम इसे फेंक देते हैं या फिर ये ऐसे पड़े पड़े मतलब इधर उधर पड़े पड़े वेस्ट हो जाते हैं, बेकार हो जाते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं मैं इसे बिल्कुल भी नहीं पहन पा रही हूँ। तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही अच्छा ट्रिक बताऊँगी। तो यहाँ पे हमने एक पन्नी को लिया है, जो सब्ज़ी वगैरह का पन्नी आता है ना, सॉफ्ट वाला पन्नी, उस तरीके का पन्नी ले लीजिए और उसे अपने हाथों में इस तरीके से आप अच्छे से लगा लीजिए। और फिर ये जो आपकी छोटी चूड़ियाँ हैं ना, उसको आप इस पर पहन सकते हैं। तो जब भी आप पन्नी लगा के अपनी छोटी चूड़ियों को पहनेंगी तो ये बहुत ही आसानी से आपका चला जाएगा और आप इसे अच्छे से पहन भी पाएंगी। तो यहाँ देख सकते हैं हमने इसे बहुत आसानी से पहन लिया है। तो आप अपनी छोटी चूड़ियों को इस तरीके से पहन पहन सकती हैं इस ट्रिक के साथ। तो ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाएगा। अब हम जब भी बाज़ार से लाते हैं महंगी चूड़ियाँ और छोटी हो जाती है तो उसे फेंकने में हमें बहुत बुरा लगता है, क्योंकि वो महंगी होती है, उसमें पैसे लगते हैं। तो आप इस तरीके से उसका इस्तेमाल कर सकती हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।